अंतस की धारा में जागे रहना, वर्तमान के बलों में तू ही है अपना अर्जुन, हाथ में लिए शस्त्र खड़ा हिम्मत तेरी है तेरा प्रश्ना, रही रत को तेरे दोड़ा खुद जुनकर अपना भविश्य, आज तुझे बढ़ना ही होगा उठा अपना गांडी, आज तुझे लड़ना ही होगा तुझ पर क्या छाएंगी मुश्किले, कि तु मुश्किल पर ही छाजा तू मोड देरुख तू फानों का, हर चक्टान से टकरा जा तू मिटाने को ये भीतर का अंधेरा, ये अंतस का अंधेरा, खुद तुझे जलना ही होगा उठ, उठा अपना गांडी, आज तुझे लड़ना ही होगा बीतर जागना, बंदाखो से, कहीं वर्तमान छूट तो नहीं रहा कमरसीदी, शरीर के प्रति पूरी सजगता, थोड़ी देर मान हो जाएं आप देखी रहे हैं, पहले विचार इतने नहीं थे, जितना की आखे बंद करते ही आने लगे और जादातर हम सभी लोग इस बात से परिशान रहते हैं, कि विचार बहुत जादा आते है विचारों से मुक्ती कैसे मिले, ध्यान रखना, इसके लिए तीन मार्ग है एक गौतम बुद का, एक भगवान महवीर का, और तीसरा संत मत, जिसमें गुरक्षना जी, कभी, रैदा साधी संत आते है जो मार्ग तुमें इजी लगे, उसे मार्ग से आगे बढ़ना, लेकिन बढ़ना जरूर गौतम बुद का मार्ग है, अपनी सासों का स्मरण रखो, माइड यूर ब्रेथ, अपनी श्वास का खयार जो तुमारी श्वास की नॉर्मल गती है, एक मिनट में पंद्रा से बीस बार लेकिन इस गती को हमने साथ या आट पर ले आना है महिशी पतांजली और गुरू गुरक्षना जी कहते है, एक दिन में 21,600 श्वास चलते है ये श्वासों की गती होती है यदि श्वासों को स्लो कर लिया जाए, तो एक्स्ट्रा यानि नेगटिव विचार नहीं आते एक बहुत आसान तरीका है, बस श्वास को स्लो कर लो तुम विचारों से मुक्त हो जाओगे, बहुत धीमी श्वास लो इसी बात को गौतम बुद्ने कहा, आना पान सती यानि श्वास का आना और जाना सुम्रण रहे उस निराकार की याद के साथ जब तक उस निराकार की याद रहेगी, तब तब विचार नहीं आते जगत के काम तो सभी करने है, बस उस निराकार की याद रहे उस जैसी उसकी याद आएगी, तुम फॉरण विचारों से मुक्त हो जाओगे दूसरी विधी, टेक्नीक, महवीर भगवान ने दी पर उसका स्मरण करो, आत्मा को जानकर अंदोलित हो जाओ, उस सहा से बर जाओ, मैं कौन हूँ इस विधी को गुर्जियेफ ने भी माना, उसने का सेल्फ रिमेंब्रेंस, यानि आत्म स्मरण, कि मैं आत्मा हूँ आत्मा से तादात में बनाओ, जब तक आत्मा का स्मरण होगा, तब तक विजारों की संख्या कम हो जाएगी लेकिन ये थोड़ा कठिन मामला है, कि आत्मा को जानकर उसका स्मरण करना क्योंकि आत्मा को बहुत कम लोग जानते है लेकिन श्वास को तो सभी लोग जानते है तीसरी विदी जो संतमत है को रक्षनाजी कबीर जी रैदा साधी ने कहा तुम्हारे जीवन में भीतर सदैविक अनहद नाद बूझ रहा है साइलेंस बस उस नाद का श्रवन करो मौन उसका श्रवन करते ही तुम विचारों से मुक्त हो जाओगे इन्ही विचारों से मुक्त होने के लिए हम भगवत गीता का अध्यान कर रहे है नेक्स्ट शिलुक में कहा जारा है है अरजुन इस करम योग में निश्चयात्मे का बुद्धी एक ही होती है किन्तु अस्थिर विचार वाले विवेख ही इन सकाम मनुश्यों की बुद्धियां निश्चय ही बहुत भेदो वाली और अनन्त होती है बहुत गहरा मतलग है थोड़ा देहां से समझना इस शलुक में पहला शब्दाया व्यवसाइत्मिक व्यवसाइ यानि बिजनस आत्मिक यानि आत्मा जो आत्मा का व्यवार करना चाहते हैं वो व्यवसाइत्मिक बुद्धी है यानि उनके बुद्धी निश्काम है दूसरा जो आत्मा का व्यपार नहीं करना चाते वो अव्यवसाइत्मिक बुद्धी है यानि सकाम बुद्धी यानि एक सकाम बुद्धी है दूसरी निश्काम सकाम बुद्धी को अव्यवसाइत्मिक बुद्धी कहा यानि जो आत्मा के भीतर नहीं खोना चाहते वो सकाम बुद्धी रखते हैं दूसरे है व्यवसाइट में यानि जो आत्मा में खो जाना चाहते है यानि जो अपने जीवन का खर्च आत्मा के लिए करना चाहते है वो वेवसाइत बुद्धी है, निश्काम बुद्धी है, यानि उसका निश्चे अडिक है दूसरी तरफ जो और वेवसाइत में बुद्धी है, वो है सकाम, उनका निश्चे हिलता डूलता रहेगा क्योंकि उनका मन बहुत बहुशाखा वाला होता है जो अपने आप में क्लियर नहीं होते है मालो तुम जगत में रहते हो और तुम धनकी कामना करते हो जैसी तुमने धनकी कामना की तुम्हारे मन की बहुशाखा हो गई या नहीं कि कौन सा बिजनेस करें किसमे profit जादा है, कितना जूट वोलना है ये सब कुछ बुद्धी में अपने आपा जाता है यानि गन के संग्रहे के साथ साथ तुम्हारे मन की बहुत सारी शाखाएं हो जाती है और जैसे ही कोई संसारी काम न उठी मन बहुत सारी शाखाओं वाला हो जाता है जिसे मल्टी साखिक कहा जाता है और जिसकी शाखाएं बहुत जादा हो जाती है फिर वो रूट से मिलने लगती है जिसे उखाण पाना बहुत मुश्किल होता है बीतर देखना, तुमारे बीतर है क्या ये शाखाएं ममत्व की जड़े, तुमारे अहंकार की जड़े, तुमारे एगो की जड़े जिने उखाड़ना बहुत मुश्किल है दूसरी तफ वेफसाइट में बुद्धी निश्काम होती है उनके मन में बहुत जादा शाखाएं नहीं होती वो अपनी बुद्धी का प्रियोग सिर्फ और सिर्फ आत्मनु भुद्धी के लिए करता है यहां भगवान किशन अर्जुन को यही कह रही है कि है अर्जुन, अभी बीतर कुछ मिला नहीं है बाहर छूट रहा है, घबरा मत, तु बलकुल सही रस्ते पर है इससे तेरा बहु शाखा वाला मन टूट रहा है तु संभाव रख, तेरे कर्मों के बंधन टूट रहे है भली तुझे अभी वो दिख नहीं रहे, लेकिन मुझे तो दिख रहे है इसलिए तु मुझे बहरोसा रख, परिस अग्यात मार्ग पर चलता जा पहली बात, संभा के आरम का नाश नहीं होता जो आत्मिक राज्य हम खोच जुके हैं उसकी प्राप्ती के लिए तो हम अंतस की धारा में निकले हैं योगी द्रिष्टी कौन चल रहा है बिल्कुल अब तु चाहकर भी संसार में नहीं बटक सकता बस तु मुझे में शद्धा रख तुम कहते हो अभी तक अनुगूती नहीं हो रही इसका मतलब क्या हुआ? तुम सम्ता भाव को खो रही हो सम्ता से किया गया अनुष्ठान से परिभ्रमन का नाश होता है भली तुमारे भीतर अभी अन्दकार है लेकिन इसी अन्दकार के आगे प्रकाश है सम्ता भावी परमात्मा का स्वरूप है बार का तो छूट रहा है भीतर कुछ मिलने ही रहा यानि अर्जुन को भीतर कुछ मिलने की आकांशा है अर्जुन को यही तो दुविदा है आत्मनुभूती की चाहा से तो तुम ध्यानधारा में आओगे लेकिन बाद में यह भी छूड़ जाना चाहिए नहीं तो यह आकांशा तुम्हें अर्जुन की तरह भटकाएगी तुम यह कामना बंद कर दो की आत्मनुभूती कब होगी? कब होगी तुम्हें सद्गुरु मिल गए? तुम्हारी तुरुक्यां दूर हो रही है? या नहीं? बीतर देखना? बस अब जैसे कहा जा रहा है वैसी आत्रा करो किसी को दो मिनट में द्रिश्टी मिलती है किसी को दो साल में, किसी को बीस साल में भी नहीं, किसी को सालू साल निकल जाते है सबके अलग-अलग कर्मों का हिसाब किताब है उसी हिसाब से तुमारी द्रिष्टे उजागर हो रही तुम्हें केवल संभाव रखना है क्योंकि संभाव इश्वर का गुण है यही शाश्वत है तेरी बुध्धी में सकाम भावना आ रही है बीतर कुछ मिला नहीं, मिला नहीं इस भाव को तोड़ संभाव ही नित्य है यही तुमें आगी की यात्रा कराएगा नेक्स्ट शलोक में कहा जा रहा है अरजुन जो भोगों में तनमय हो रहे हैं जो कर्म फल के प्रशन सक वेद वाक्यों में ही प्रीती रखते हैं जिनके बुध्धी में स्वर्गी परम प्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है ऐसा कहने वाले है वे आव वीवे की जन इस प्रकार के जिस पुष्पित अर्थार्थ दिखाओ शोबा युक्त वानी को कहा करते हैं जो की जन रूप, करम फल देने वाली, एवं भोग तथा एश्वर्य प्राप्ती के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाओं का वर्णन करने वाली है उस वानी द्वारा, जिनका चित हर लिया गया है जो भोग और एश्वर्य में अतियत आ सकत है उन पूश्चों की परमात्मा में निश्चियात्मे का बुद्धी नहीं होती इस शलोग को डिटेल से समझेंगे हम नेक्स्ट वाल्यूम में तब तक इंतजार के पलों में रहना जागे रहना वर्णन के पले में चाहे तो छोड़ दो, चाहे तो निभालो अंतस की धारा तो हमारी है पर मर्जी सिर्फ तुमारी है